Hello, welcome to Pratham IAS. तो इस पार्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि जो लद्दाख है उसको अपना पहला ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग मिल चुका है। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, बहुत अच्छी फ्रूट है जिसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया प्रमोट करती है एज अ लद्दाखी एप्रिकोट। तो लद्दाख जो 2019 में पहले जो जम्मू कश्मीर एक राज्य हुआ करता था उसे बाइफर्केट करके एक यूनियन टेरिटरीज बनाया गया था, दो यूनियन टेरिटरीज, उसमें से एक हमारा प्यारा लेह और लद्दाख। और मैं आपको बता दूं, आफ्टर डिवीजन लद्दाख हमारे देश की सबसे बड़ी डिस्ट्रिक्ट भी बनी थी, लेह। तो देखेंगे कि ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग क्यों इम्पोर्टेंट था, कहाँ-कहाँ भारत सरकार ने स्टेप्स लिया जिसके तहत इस पार्टिकुलर फ्रूट को, जो अपने आप में एक हाई रेजिलिएंट हाई टेरेन पे जो है उगने वाली एक फ्रूट है, उसको इतना इम्पोर्टेंस मिला कि बाद में सरकार को हार करके एक ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग का दर्जा यहाँ पे देना पड़ा। तो चलिए सब कुछ जानते हैं डिटेल्स में, बट मैं आपसे पूछूंगा कि आप मुझे बताइए कि जब से इन लोगों को अभी हाल ही में नौ ऐसे प्रोडक्ट हैं जिसे भारत ने सरकार ने ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग दिया, तो आपको बताना है, एक तो पहला कि एक गौमसा भी था, तो वो गौमसा कहाँ पे, कौन से राज्य का था जिसको GI टैग मिला, और दूसरा भारत में सबसे ज़्यादा GI टैग किस स्टेट को मिलता है। तो आप मुझे बताइए कमेंट में। तब तक के लिए चलते आगे डिस्कशन के लिए। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, बहुत अच्छा फ्लैशी सा यहाँ पे फिगर है। तो इस पार्टिकुलर एप्रीकोट का नाम है राक्से कार्पो। जी हाँ, राक्से कार्पो। और ये जो है ना एक तरीके से फर्स्ट लद्दाख एप्रीकोट्स है जो GI टैग जिसको मिला है। अगर मैं आपको एप्रीकोट्स के बारे में बताऊं तो ये ट्रांस हिमालयन लद्दाख जो अपने क्वालिटी के लिए इस पार्टिकुलर रीजन में फेमस है। और ये जो है ना यहाँ पे ऐसा जो है पार्टिकुलरली इंट्रोडक्शन आप बोलोगे कि कहीं बाहर से लोग इसको नहीं लाए, ये यहीं की एक फ्रूट है। और इसका जो जीन पूल है ना वो due to the geographical isolation and nature's high mountain barrier, क्योंकि इतनी ज़्यादा ऊंचाई पे जो है बेसिकली आप बोल सकते हो कि लोग आइसोलेट ही है। यहाँ की जो लोग है वो एक्लेमेटाइज हो चुके इस जोन में, यहाँ की जो खेती होती है वो वही कर सकते हैं। तो ये सब सारी चीज़ें यहाँ पे इस पार्टिकुलर एप्रीकोट को यूनिक बनाती है। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि इस पार्टिकुलर GI टैग के लिए दो साल पहले से ही जो है एप्लीकेशन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में रख दी गई थी, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसको बहुत जगहों से, मैं आगे आपको बताऊंगा कि साउथ एशियन कंट्री से लेकर के और जो गल्फ कंट्रीज है वहाँ पे इसकी एज अ ब्रांडिंग की गई थी, कैंपेन चलाई गई थी और बाकायदा यहाँ एक्सपोर्ट भी किया गया था। फिर उसके बाद आज जो है जिस तरीके से लोगों में डिमांड बढ़ी तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को लगा कि नहीं, इसे एक तरीके से एक आइसोलेटेड जोन की एक यूनिकनेस को प्रेजेंट करना चाहिए और इसलिए उसे GI टैग की दर्जा दी गई, ठीक है। और इसका नाम क्या है, राक्से कार्पो, याद रखिएगा। It is the first GI product from the Ladakh Union Territory. और ये चीज़ें मैं आपको बता दूं कि GI टैग जो है ये बेसिकली जो आप बोलोगे तो प्राइमरली एग्रीकल्चर, नेचुरल और मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट को एक तरीके से जितने भी प्रोडक्ट होते हैं उसको दिया जाता है। और ये ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग की जो एक्ट है 1993 उसके तहत दी जाती है। यहाँ पे इसकी हेडक्वार्टर आपको चेन्नई में मिलेगा आपको। लद्दाख जो है ना, ये रीजन क्या है कि इसकी जो शुगरलिशियस जो यहाँ पे अगर आप बोलोगे इसकी जो एक मिठास है, वाइटनेस है, वो मिठास बहुत ज़्यादा बट उसमें शुगर कंटेंट बहुत कम है। इसमें कोलेस्ट्रॉल, विटामिन्स, मिनरल, सारे विटामिन के ये सब सब पाए जाते हैं, आपको मैं आगे बताने वाला हूँ। और इवन हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने जब अपनी मन की बात एपिसोड कर रहे थे तो वहाँ पे इन्होंने successful export of Ladakh famed apricot को खूब अच्छे से लोगों के बीच में इस कहानी को सुनाया था। और देखा भी गया था कि भारत सरकार के इतनी मदद के बाद इस पार्टिकुलर स्वीट डेलिशियसी जो एप्रीकोट है उसको यूनियन टेरिटरी और लद्दाख के एडमिनिस्ट्रेटर और फार्मर्स प्रोड्यूसर्स जो ऑर्गेनाइजेशन है उन्होंने लगभग पंद्रह हज़ार टन से ज़्यादा एप्रीकोट हर साल रिसेंटली टू थ्री इयर्स में यहाँ पे ग्रोन किया है और उसको बाहर भी भेजा है। <clears throat> अगर मैं इसके यूनिकनेस की और बात करूँ तो ये कोल्ड क्लाइमेटिक कंडीशन, जैसा आप जानते हो लद्दाख लगभग पाँच हज़ार मीटर से ऊपर वाली एरिया है, तो वहाँ पे जो है इतनी ऊंचाई पे बहुत ज़्यादा कोल्ड क्लाइमेटिक कंडीशन होता है और उस पार्टिकुलर सूटेड प्लेस में जो है ना इस एप्रीकोट और एप्पल का प्रोडक्शन बहुत अच्छे से होता है। और जिसमें ये जो राक्से जिसकी हम बात कर रहे हैं, राक्से कार्पो की, ये एक एप्रीकोट जिसके पास वाइट सीड कोट है। देखिए ये जो आप यहाँ पे देख रहे हो राक्से कार्पो, कार्पो का मतलब होता है वाइट और राक्से का मतलब होता है सीड। ये unique genetic resource of Ladakh है और इसे वर्ल्ड की स्वीटेस्ट एप्रीकोट भी बोलते हैं। याद रखिएगा, Raktse Karpo is the world's sweetest apricot. अगर आप देखोगे तो इसके फोर मेन वैरायटीज होते हैं जो उगाया जाता है यहाँ पे लद्दाख में, इंक्लूडिंग हालमान वैरायटीज, सफ़ेदा, लाक्से कार्पो एंड खानते। अगर आप इसमें देखोगे, जैसा मैंने आपको बताया, कोलेस्ट्रॉल ये मेंटेन करता है ब्लड शुगर लेवल को, helps in reducing body weight. और स्टडीज में ऐसा पाया गया है कि यहाँ जो है ना इस एप्रीकोट में डिफरेंट मिनरल्स, एसेंशियल मिनरल्स जैसे potassium, phosphorus, calcium, magnesium, iron and selenium. जो लद्दाख की एप्रीकोट है इसकी यूनिक सूथिंग टेस्ट है और टेक्सचर जो है विद हाई शुगर कंटेंट स्पेशली वेरी सॉल्यूबल होता है किसमें, तो सॉलिड्स में। और ये चीज़ें जो मैंने आपको बता रहा था कि even prime minister discussed in their Mann Ki Baat episode कि एप्रीकोट का एक्सपोर्ट जो है ना बहुत बढ़ चढ़ के हो रहा है आपको आसियान कंट्रीज में। और ये जो है कहाँ पे डेवलप किया जा रहा है, तो देखिए सबसे पहले अगर मैं बता दूँ आपको तो ये जो है हमारी apeda के एसोसिएशन में जो हाई एल्टीट्यूड रिसर्च सेंटर है आपको डीआरडीओ का, वहाँ पे इसको विकसित किया जा रहा है। और जो वहाँ की Ladakh की जो यूनिवर्सिटीज़ है वहाँ पे रिसर्चर्स इस पे बहुत दिनों से काम कर रहे थे। और जब एक बहुत बड़ी सक्सेस मिली तो फार्मर्स जो कारगिल के, उन्होंने एक्सपोर्ट किया different different states, foreign countries, और जो कि अपने आप में पचास साल से जो बैन लगा हुआ था यहाँ पे कि एक तरीके से एप्रीकोट को बढ़ावा नहीं दिया जा रहा था, वो सारी चीज़ें आफ्टर बाइफर्केशन यहाँ से रिमूव कर दी गई और जो हर्डल था वो चीज़ें यहाँ पे आपको समाप्त हो गई और लोगों ने खूब बढ़ चढ़ के इसको एक्सपोर्ट किया। और according to the Ladakh autonomous hill development council बासठ परसेंट, लगभग sixty two percent of India's apricot are produced in Ladakh. और मैंने आपको पहले भी बताया था कि भारत में सबसे ज़्यादा Ladakh जो है ना प्रोड्यूस करता है आपको ये एप्रीकोट। अब मैं आपको एमसीक्यू का एक्सप्लेनेशन देता हूँ इसी में कि जब मैंने आपसे पूछा था कि सबसे ज़्यादा एप्रीकोट कहाँ पे उगाया जाता है, तो भारत में सबसे ज़्यादा जो है आपको अगर आप देखिए, सॉरी GI टैग कहाँ पे है, तो वो है आपको सबसे ज़्यादा कर्नाटका में, फिर तमिलनाडु में, फिर उत्तर प्रदेश में, कुछ इस तरीके से ये ऑर्डर में। और apeda जो आपको एक ऑर्गेनाइजेशन है मिनिस्ट्री ऑफ फार्मर के अंतर्गत, तो वो जो है आपको एक तरीके से हमेशा बायर सेलर मीट जो है ना लेह में ऑर्गेनाइज किए थे। और उनके कारण से अगर आप देखोगे तो एप्रीकोट हार्वेस्ट का जो सीजन था जब कॉमेंस हुआ तो लगभग थर्टी से ज़्यादा जो है ना different countries like USA, India, Bangladesh, Oman, Dubai, Mauritius, यहाँ से जो है ना एक तरीके से आप बायर आए और उनको जो है ना यहाँ की जो एग्रीकल्चर प्रोडक्ट प्रोडक्ट ऑर्गेनाइजेशन है या apeda से जो जुड़े हुए लोग हैं उन्होंने एक्सपोर्ट किया इस पार्टिकुलर। और 2022 के सीज़न में 35 मीट्रिक टन से ज़्यादा ये जो फ्रेश एप्रीकोट है उसको एक्सपोर्ट किया जा चुका है from Ladakh to the different different countries first time. और ये सब सारा चीज़ जो है आपको एक तरीके से सिंगापुर, मॉरिशस, वियतनाम इस सीज़न में भी पहुंचा है। तो ये था कुछ एक्सप्लेनेशन, उम्मीद करते हैं बहुत अच्छा लगा होगा और अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much for watching this video.